हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। Welcome to Affairs Cloud learn to lead, this is Ashu and आज हम डिस्कस करेंगे नौ मार्च दो हज़ार इक्कीस मतलब दो हज़ार इक्कीस के बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs, जिसमें से आप दो बेस्ट इमेजेस देख रहे हो, लेकिन आज हम डिस्कस करेंगे ऑलमोस्ट ट्वेंटी Current Affairs जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखियो और सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि यार वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और मैक्सिमम टू मैक्सिमम जो है वो चैनल को सब्सक्राइब आपने करवाना है। तो ये आपका जो है वो लक्ष्य रहेगा। तो गाइस आगे बढ़ने से पहले एक दो चीजें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा जो कि हमारी अफेयर्स क्लाउड की सब्सक्रिप्शन के बारे में है कि किस तरह से आप हमें हमारी अफेयर्स क्लाउड की जो सब्सक्रिप्शन है वो बाय कर सकते हैं जो कि Current Affairs से रिलेटेड है। आपको क्या करना पड़ेगा, हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा। एप्लीकेशन का नाम क्या है? एप्लीकेशन का नाम है करियर्स क्लाउड। तो जैसे ही आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करोगे उसमें आपको एक साल की और दो साल की सब्सक्रिप्शन आपको मिल जाएगी। लेकिन दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार बाईस की सब्सक्रिप्शन लेने के लिए तो आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करोगे, लेकिन दो हज़ार बीस की अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, चाहे वो छः महीने की हो चाहे एक साल की हो, लेकिन वो आप हमारी वेबसाइट से ही बाय कर सकते हैं। वेबसाइट का नाम है affairs cloud dot com slash current affairs. तो आपने याद रखना है। और खास करके एप्लीकेशन को किस तरह से डाउनलोड करोगे, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, वहां से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। अब दूसरा क्वेश्चन है इसमें कि यार आप डाउनलोड क्यों करोगे, मतलब आप हमारी जो अफेयर्स क्लाउड की सब्सक्रिप्शन है वो बाय क्यों करेंगे। तो उसमें आपको मिलेगी daily wise P D F. Daily wise P D F में दो तरह की पीडीएफ्स होंगी, एक में डिटेल्ड Current Affairs होगा पर्टिकुलर डे का, एक में होंगे क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में Current Affairs, ताकि आप उसको दोबारा से रिवाइज कर सको। नेक्स्ट होगा वीकली पीडीएफ सेक्शन, जिसमें Current Affairs जो है वीक वाइज होंगे। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है ताकि आप वीक वाइज Current Affairs को रिवाइज कर सको। नेक्स्ट वीकली टेस्ट होगा, अपने आप को इवेल्युएट कर सकते हो, जांच सकते हो कि यार मुझे और कितना Current Affairs पढ़ने की जरूरत है और मुझे कितना Current Affairs याद है। नेक्स्ट होगा मंथली पीडीएफ सेक्शन, जो अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है। क्यों? क्योंकि इसमें हम आपको बहुत सी तरह की पीडीएफ प्रोवाइड करते हैं आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग। जैसे कि पहली पीडीएफ है स्टडी पीडीएफ, मतलब आपको पूरे महीने का थ्योरेटिकल और डिटेल्ड Current Affairs इसमें मिलेगा। नेक्स्ट होगा क्वेश्चन एंड आंसर पीडीएफ, इसका मतलब जो डिटेल्ड Current Affairs होगा वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में आपको दिया जाएगा ताकि आप क्वेश्चंस को रिवाइज कर सको। नेक्स्ट होगा पॉकेट पीडीएफ, जिसमें आप जल्दी जल्दी में Current Affairs को रिवाइज कर सकते हो थ्योरेटिकल फॉर्मेट में। नेक्स्ट होगा banking finance and economy P D F, हम खास करके उन बच्चों के लिए तैयार करते हैं जो बैंकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। और नेक्स्ट होगा दोस्तों टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस, इसका मतलब टॉप हंड्रेड मतलब बेस्ट हंड्रेड Current Affairs आपको मिलेंगे, वो भी क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में, ताकि आप Current Affairs को बहुत ही अच्छे से रिवाइज कर सको। तो आप खुद देख सकते हो, अगर इस तरह से आप Current Affairs को पढ़ते हो तो आपका Current Affairs सेक्शन बहुत ही अच्छे से स्ट्रांग हो सकता है। और इवन नाइंटी से ninety five percent current affair जो कि आपके एग्जाम में आ रहे हैं वो हमारे ही Current Affairs से लिए जाते हैं। इवन बहुत से यूट्यूब चैनल, बहुत सी मैगजीन जो है वो हमारे Current Affairs से बनाई जाती हैं। तो अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं और बहुत ही कम प्राइस पे प्रोवाइड कर रहे हैं। ऐप को डाउनलोड करके एक बार प्राइस आप जरूर चेक करें, आप खुद सरप्राइज हो जाएंगे कितने कम प्राइस पे हम आपको ये प्रोवाइड कर रहे हैं ईयरली और टू ईयरली सब्सक्रिप्शन। लेकिन इसके ऊपर हम आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट दे रहे हैं। आपको यूज करना है कौन सा code, A S H one zero, तो आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट जो वो मिल जाएगा।
तो हम स्टार्ट करते हैं आज का current affair ninth of March two thousand twenty one का। लेकिन उससे पहले फिर से सब बच्चों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि यार वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें मैक्सिमम टू मैक्सिमम और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो स्टार्ट करते हैं आज का Current Affairs हमारे पहले सेक्शन के साथ, जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन, जिसमें पहला क्वेश्चन है what is the rank of India in B to C e commerce index two thousand twenty released by U N C T A D. तो इस क्वेश्चन में आपके लिए दो तीन चीजें इंपॉर्टेंट है। पहला तो ये organisation U N C T A D, तो इस ऑर्गेनाइजेशन की एब्रीवेशन क्या है? इस ऑर्गेनाइजेशन की एब्रीवेशन है United Nations Conference on Trade and Development. तो इसका मतलब ये यूनाइटेड नेशन की एक ऑर्गेनाइजेशन है जो स्पेशली ट्रेड और डेवलपमेंट के ऊपर काम करती है। और नेक्स्ट है B to C e commerce index, मतलब यार ये बिजनेस टू कंज्यूमर हम कह सकते हैं, या आप कह सकते हो बिजनेस टू कंज्यूमर जो ई कॉमर्स चीजें, मतलब जो आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो तो उसमें जो है वो इंडिया का रैंक कितना है। तो टोटल कितनी कंट्रीज को आंका गया था इसमें? एक सौ बावन कंट्रीज को आंका गया था। और इंडिया का रैंक जो है वो दोस्तों कितना है? इंडिया का रैंक है सेवेंटी फर्स्ट। तो याद रखना है इंडिया का रैंक सेवेंटी फर्स्ट है। और आपको पता होना चाहिए कि टॉप जो है वो कंट्री कौन सी है जो सबसे ज्यादा जो है वो ऑनलाइन शॉपिंग के थ्रू जो है वो चीजों को मंगवाती है, एक्सेसिबिलिटी इंटरनेट की, सब लोग जो है वो उसको यूज करते हैं। तो आंसर क्या होगा इसका? स्विट्जरलैंड होगा। तो याद रखना है स्विट्जरलैंड होगा। इससे पहले नीदरलैंड्स था टू थाउजेंड नाइनटीन में, लेकिन अभी जो है वो आंसर हमारे पास क्या होगा? स्विट्जरलैंड होगा। और याद रखना है टू थाउजेंड ट्वेंटी का इंडेक्स है, टू थाउजेंड ट्वेंटी वन का नहीं है, क्योंकि पूरा डाटा जो है वो टू थाउजेंड ट्वेंटी का इकट्ठा किया गया, मतलब दिसंबर तक का डाटा जो है वो इकट्ठा किया गया। तो उसमें ये organisation U N C T A D, मतलब हम बात करें conference on trade and development, इसका हेडक्वार्टर कहां पे मिलेगा आपको? इसका हेडक्वार्टर मिलेगा जिनेवा स्विट्जरलैंड में। और इसको एस्टैब्लिश कब किया गया था? नाइनटीन सिक्सटी फोर में। तो आप देख सकते हो इंडिया का रैंक जो है वो सेवेंटी वन है under the B to C e commerce index. सिर्फ इतना याद कर लें, ई कॉमर्स इंडेक्स है ये ऑनलाइन शॉपिंग के लिए, और किसने टॉप किया है? स्विट्जरलैंड ने इसके अंदर टॉप किया है। तो सेवेंटी फिफ्थ है इंडिया का रैंक टू थाउजेंड नाइनटीन में, इसका मतलब हमने इंप्रूव किया है, एक्सेसिबिलिटी बढ़ी है लोगों की, ऑनलाइन शॉपिंग का ट्रेंड जो है वो क्या हुआ है, इंक्रीज हुआ है। और कोई भी इकोनॉमी कितनी प्रिपेयर है ऑनलाइन शॉपिंग के लिए, तो उसके बेसिस पे ये इंडेक्स निकाला जाता है। टॉप स्विट्जरलैंड ने किया है और दूसरा रैंक किसके पास है? स्विट्जरलैंड के पास है। और पहला स्विट्जरलैंड, दूसरा नीदरलैंड, not the Switzerland, पहला स्विट्जरलैंड है, दूसरा कौन सा है? नीदरलैंड है। और रिसेंटली आपने दो इंडेक्सेस को याद रखना है जो कि लॉय इंस्टीट्यूट की तरफ से बनाए गए हैं, जो कि ऑस्ट्रेलिया के आप कह सकते हो एक बहुत ही प्रीमियर इंस्टीट्यूट है, ऑस्ट्रेलिया बेस्ड इंस्टीट्यूट है। तो उन्होंने एक इंडेक्स निकाला था एशिया पावर इंडेक्स दो हज़ार बीस, जिसमें इंडिया जो है वो फोर्थ मोस्ट पावरफुल कंट्री बताया गया था एशिया के अंदर। तो ये आपने याद रखना है। दूसरा वो है कोविड परफॉर्मेंस इंडेक्स, ये भी यार अपने आप में एक इंपॉर्टेंट इंडेक्स है जो कि फिर से लॉय इंस्टीट्यूट ने बनाया था, और ये इंस्टीट्यूट ऑस्ट्रेलिया बेस्ड है और इसमें इंडिया का रैंक छियासी था अट्ठानवे कंट्रीज में से कि पैंडेमिक मतलब जो कोविड नाइनटीन था उसको हमने किस तरह से टैकल किया, उसका रिस्पॉन्स गवर्नमेंट का कैसा था, लोगों का रिस्पॉन्स कैसा था, तो उसके बेसिस पे इंडिया का रैंक बहुत ही पुअर है इसके अंदर। तो आपने कोविड परफॉर्मेंस इंडेक्स को भी याद रखना है, एशिया पावर इंडेक्स को भी याद रखना है। तो दो रिसेंटली इंडेक्सेस को आप क्या रखोगे, याद रखोगे। और मैं conference on trade and development के बारे में बता चुका हूं, हेडक्वार्टर जिनेवा है, एस्टैब्लिश किया गया था नाइनटीन सिक्सटी फोर में। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, India's first forest healing centre was inaugurated in which state.
तो यार घने जंगलों में इसको बनाया गया ताकि आपकी बीमारियां जो हैं वो कम हो सकें, आप नेचर के साथ जुड़ सकें। और ये सेंटर कहाँ पे बनाया गया है, तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और आंसर बच्चों ने दे दिया है। आंसर क्या होगा इसका? उत्तराखंड होगा। तो उत्तराखंड आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेट है। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि चीफ मिनिस्टर कौन है स्टेट के। चीफ मिनिस्टर हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत जी। गवर्नर कौन है? गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य। तो ये भी आपको याद रहेगा, बेबी रानी मौर्य जी गवर्नर हैं। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट खास बात क्या है, national parks of the Uttarakhand. यहाँ पे आपको मिलेगा पूरे इंडिया का ओल्डेस्ट नेशनल पार्क, और वो कौन सा है? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, याद रखेंगे। और एक आपको मिलेगा नंदा देवी, नंदा देवी नेशनल पार्क और नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व भी है। कहां पे है ये? उत्तराखंड के अंदर। राजाजी नेशनल पार्क आपको यहां पे मिल जाएगा, valley of flowers national park आपको मिल जाएगा। यहीं पे आपको मिलेगा गोविंद पशु विहार, याद रखना है गोविंद पशु विहार, ये भी नेशनल पार्क आपको कहां पे मिलेगा? उत्तराखंड के अंदर मिलेगा। और एक आपको मिलेगा गंगोत्री नेशनल पार्क, क्योंकि गंगोत्री ग्लेशियर मतलब जो गंगा रिवर है वो यहीं से उत्तराखंड में सबसे पहले जो है वो स्टार्ट होती है। तो यार ये सारी चीजें याद रखनी है। एक बार दोबारा से मैं आपको नेशनल पार्क्स बता देता हूं। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो कि ओल्डेस्ट नेशनल पार्क है इंडिया का, जिसको हेले नेशनल पार्क भी कहा जाता है, नाइनटीन थर्टी सिक्स में ये बनाया गया था। Next Nanda Devi biosphere reserve या national park, next Rajaji national park, valley of flowers national park, Gangotri national park और हमारे पास है गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क। तो ये सारी चीजें याद रखोगे। और इंडिया का पहला forest healing centre inaugurated in Uttarakhand, Ranikhet. और उत्तराखंड में भी आपको एग्जैक्ट पूछ सकते हैं कि कहां पे इसका जो है इनॉग्रेशन किया गया है, तो एग्जैक्ट प्लेस दोस्तों कौन सी है? एग्जैक्ट प्लेस है हमारे पास रानीखेत, बहुत ही फेमस जगह है जो कि जंगलों से भरी हुई जगह है और जिसमें आपको नेचर के साथ जो है वो जोड़ा जाएगा। और तेरह एकड़ मतलब थर्टीन एकड़ लैंड में इसको बनाया जा रहा है और इसका उद्घाटन जो है वो बहुत ही फेमस एनवायरमेंटलिस्ट जिसका नाम है जोगिंदर बिष्ट, उन्होंने किया है। तो अपनी जिंदगी को हील करने के लिए, अपनी बीमारियों को हील करने के लिए, जिंदगी को रिवाइटलाइज करने के लिए, दोबारा से हेल्दी बनाने के लिए, तो ओवरऑल हेल्थ को अच्छा करने के लिए तो आपको नेचर के साथ जो है वो जोड़ा जाएगा। इसका थीम ही यार ये रखा गया है पूरा, मतलब जो थर्टीन एकड़ में ये बनाया जाएगा, बी साइलेंट मतलब शांत रहें, गो स्लो धीरे धीरे करके आगे बढ़ें, थिंक लेस सोचना कम है और फील मोर, और नेचर को जो है वो फील ज्यादा करना है। और आपने उत्तराखंड के बारे में दो तीन चीजें मतलब उनकी जो फेमस डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनके बारे में याद रख लेना है। ऋषिकेश को कहा गया है yoga capital of the world, Dehradun को कहा गया school capital of the world, Mussoorie को कहा गया क्वीन ऑफ हिल्स। ये तीनों चीजें आपने याद रखनी है। और उत्तराखंड के बारे में हम विशेष रूप से बात जो है वो कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। What will be the new name of the channel which was recently announced after the merger of Rajya Sabha T V and the Lok Sabha T V? तो देखो यार कितना इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि अभी तक जो खास करके यू पी एस सी के स्टूडेंट्स हैं या स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के स्टूडेंट्स हैं वो राज्यसभा टीवी को सुनते थे, लोकसभा टीवी को अलग से सुनते थे, लेकिन राज्यसभा टीवी को ज्यादा सुनते थे। तो यार अब उन दोनों चैनल्स को मर्ज कर दिया गया है, मर्ज करके एक नया चैनल बनाया गया है ये जो हमारे राज्यसभा के चेयरमैन हैं श्री वेंकैया नायडू जी, उनकी तरफ से, और ओम बिरला जी जो लोकसभा के स्पीकर है, दोनों ने एक मीटिंग के अंदर ये डिसाइड किया कि हमें यो जो है इसको क्या करना चाहिए, मर्ज करना चाहिए। तो यार कर दिया गया है और नया नाम क्या होगा? यस, सब बच्चों ने आंसर बता दिया। आंसर क्या होगा? बी। आंसर क्या होगा? संसद टीवी होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो the merger of Lok Sabha T V and Rajya Sabha T V जो है वो फाइनलाइज कर दिया गया और उसको रिप्लेस कर दिया गया एक ही नाम से, जिसका नाम क्या होगा? संसद टीवी। तो ये अटेम्प्ट है कि हमने क्या करना है, दोनों हाउसेस के जितने भी काम हैं वो सबको हमने क्या करना है, एक साथ जो है वो शो करना है। और इवन जब पार्लियामेंट के सेशन नहीं भी होंगे तब भी जो है वो ये शोकेस होगा कि किस तरह से पार्लियामेंट जो है वो काम करती है। और एक मार्च दो हज़ार इक्कीस से ये स्टार्ट हो चुका है, मतलब मर्ज हो चुका है। और ये कमेटी जो है बनाई गई थी इसको देखने के लिए कि मर्ज करके क्या करना है, किस तरह से काम करेगा। तो प्रसार भारती के फॉर्मर चेयरमैन सूर्य प्रकाश जी, तो उन्होंने ये सुजेस्ट किया कि इन दोनों चैनल्स को क्या करना चाहिए, मर्ज करना चाहिए। तो इतना याद रखना है, नाम जरूर याद रखना है, संसद टीवी हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Who won the gold medal in thirty fifth edition of the two thousand twenty one Boxam Elite International Tournament held in Spain? तो यार सबसे पहले इस क्वेश्चन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, वो है कि ये बॉक्सम एलीट इंटरनेशनल टूर्नामेंट कौन सी कंट्री में हुआ है, तो याद रखना है स्पेन में हुआ है। और इसमें जो है वो इंडियंस ने दस मेडल जो है वो जीते हैं, जिसमें से एक बंदे ने गोल्ड मेडल जीता है, आठ बंदों ने जो है वो सिल्वर मेडल जीता है और एक बंदे ने फिर से गोल्ड मेडल नहीं, यहाँ पे ब्रॉन्ज मेडल जो है वो जीता है। तो याद रखना है एक गोल्ड, आठ सिल्वर है हमारे पास और एक ब्रॉन्ज मेडल है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि किसने गोल्ड जीता है, किसने ब्रॉन्ज जीता है। तो हमने यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा है कि गोल्ड किसने जीता है, तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, मनीष कौशिक होगा यार। आंसर क्या होगा, मनीष कौशिक होगा। और बहुत ही फेमस जो है वो बॉक्सर हैं, इन्होंने ये मेडल जीता है। कितनी केजी कैटेगरी के अंदर, तिरसठ केजी कैटेगरी के अंदर इन्होंने ये गोल्ड मेडल जीता है। तो जैस्मिन ने सिल्वर मेडल, सिमरनजीत कौर बाथ ने सिल्वर मेडल, लेकिन एमसी मैरी कॉम यार इस बार थोड़ा सा वो चूक गई हैं, लेकिन उन्होंने कौन सा मेडल जीता है, ब्रॉन्ज मेडल जीत लिया है। One of the most important player of India. तो आप यहां पे देख सकते हो बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया की बात हो रही है यहाँ पे, और बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के चेयरमैन कौन है, अजय सिंह, मतलब प्रेसिडेंट कौन है, अजय सिंह। तो याद रखना है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम क्या कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं। और साथ ही साथ याद रखना है कि ये बॉक्सम टूर्नामेंट जो है वो नाइनटीन सेवेंटी सिक्स से हो रहा है और इसको स्पेन जो है वो क्या करता है, ऑर्गेनाइज करता है, होस्ट करता है इसको। तो इस चीज को आपने याद रखना है। तो आप मनीष कौशिक देख सकते हो, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है thirty fifth Boxam international tournament, जो कि कहां पे हुआ, स्पेन में। और आपको यह भी पूछा जा सकता है कि बॉक्सम टूर्नामेंट किससे रिलेटेड है, तो यार ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन हो जाएगा, क्योंकि बॉक्सम मतलब बॉक्सिंग से रिलेटेड है, तो इसलिए नाम बॉक्सम। इंडिया फिनिश जो है वो दस मेडल मिले हैं, जिसमें से एक जो है वो गोल्ड, तो मैं पहले बता चुका हूं, एक गोल्ड, आठ सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल इंडिया ने जीता है। और मैरी कॉम ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है, मनीष कौशिक ने जो है वो गोल्ड जीता है, बाकी सब ने जो है वो सिल्वर मेडल जीता है। इसमें एक सौ सत्ताईस बॉक्सर्स थे जो कि फोर कॉन्फेडरेशंस एंड सेवनटीन कंट्री से उन्होंने पार्टिसिपेट किया। और मनीष कौशिक जी की कैटेगरी कौन सी थी, सिक्सटी थ्री के जी, लेकिन पूछने आ, आ, के लिए एग्जामिनर को बहुत ही डिफिकल्ट क्वेश्चन बनाना पड़ेगा, लेकिन ऐसा क्वेश्चन जो है वो नहीं आएगा कि आपको कैटेगरी पूछी जा सके। तो बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट कौन है? अजय सिंह। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, Which Indian shuttler clinched the silver medal in the two thousand twenty-one Swiss Open Super three hundred, जिसको हम योनेक्स स्विस ओपन दो हज़ार इक्कीस भी कहते हैं। मतलब अगर हम सिंपल वर्ड्स में कहें कि यार कौन सा इंडियन शटलर है जिसने सिल्वर मेडल जीता है योनेक्स स्विस ओपन के अंदर, स्विस ओपन दो हज़ार इक्कीस, और ये पूरे साल का पहला जो है वो आप कह सकते हो कि बैडमिंटन से रिलेटेड या आ, आ, पहला टूर्नामेंट जो है वो यहाँ पे आयोजित किया गया इंटरनेशनल लेवल पे। मतलब बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का पहला वर्ल्ड टूर है ये दो हज़ार इक्कीस का। और ये किसने सिल्वर मेडल जीता है? मतलब गोल्ड मेडल जीतते जीतते रह गई हैं, फाइनल्स में पहुंच गई थी, लेकिन फाइनल्स में एक पर्सन थे जिनका नाम था विक्टर, तो मतलब वो डेनमार्क से बिलोंग करते हैं, उन्होंने हरा दिया। और आंसर क्या है इसका? पीवी सिंधु। तो याद रखना है पीवी सिंधु जी आंसर होगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं P V Sindhu settles for silver medal Swiss Open super three hundred, या आप कह सकते हो इसका नाम क्या होगा, योनेक्स स्विस ओपन दो हज़ार इक्कीस। और इन्होंने जीत लिया है सिल्वर मेडल। और किसने हरा दिया? ये हरा दिया था वुमेन कैटेगरी के अंदर स्पेन की थी कैरोलिना मारिन, तो उन्होंने वुमेन्स कैटेगरी के अंदर जो है वो हरा दिया किसको? आ, सिंधु को। जो हम विक्टर की बात कर रहे थे वो बेसिकली मेन कैटेगरी के अंदर जो है वो उन्होंने हरा दिया था और ये जीत गए थे गोल्ड मेडल। लेकिन ये मेंस कैटेगरी के अंदर, वुमेन कैटेगरी के अंदर गोल्ड किसने जीता है? वो जीता है कैरोलिना मारिन ने। लेकिन हमने याद नहीं रखना क्योंकि इंडिया का टूर्नामेंट नहीं है, लेकिन योनेक्स स्विस ओपन जो है वो आपको याद होना चाहिए। और मेंस कैटेगरी में बता चुका हूं विक्टर जीते हैं डेनमार्क से। और बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का जो हेडक्वार्टर है कुआलालंपुर मलेशिया, ये आपने जरूर याद रखना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और कई बार प्रेसिडेंट पूछ सकते हैं, लेकिन इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं कहूंगा। और प्रेसिडेंट का नाम है पॉल लार्सन। तो पॉल लार्सन जो है वो इसके प्रेसिडेंट हैं बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के, लेकिन याद रखने की जरूरत नहीं, सिर्फ हेडक्वार्टर जो है वो आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, Autobiography the Frontier Gandhi my life and struggle to be published in English, this is related to which person. तो यार बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इवन ये हिस्ट्री का क्वेश्चन है, who was known as the Frontier Gandhi. तो अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उनकी ऑटोबायोग्राफी जो कि पहले लिखी जा चुकी है लेकिन वो अलग लैंग्वेज में थी, अब इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया। किस आ, बंदे की ऑटोबायोग्राफी है ये आपने मुझे बताना है। आंसर क्या होगा? खान अब्दुल गफ्फार खान, जिनको बादशाह खान भी कहा जाता था, बच्चा खान भी कहा जाता था। इनकी एक ऑर्गेनाइजेशन थी खुदाई खिदमतगार, तो ये उसके हेड थे और इसको रेड शर्ट्स भी कहा जाता था, इस ऑर्गेनाइजेशन को रेड शर्ट्स भी कहा जाता था। तो आप देख सकते हो फ्रंटियर गांधी, गांधी जी के काफी क्लोज इनको माना जाता है और ये इनकी ऑटोबायोग्राफी जो है वो लिखी गई है। तो आप देख सकते हो ये इंग्लिश में लिखी जा रही है, अदरवाइज इससे पहले ये लिखी जा चुकी थी कौन सी लैंग्वेज के अंदर, ये पश्तो लैंग्वेज के अंदर लिखी गई थी जो नाइनटीन एटी थ्री में पब्लिश की गई थी। और आपने याद रखना है कि ये बुक किसने लिखी थी पहले, राजमोहन गांधी ने जो है वो इसके अंदर लिखा था, जो कि ग्रैंडसन है गांधी जी के, तो उन्होंने इस बुक को पब्लिश किया था कौन सी लैंग्वेज में, पश्तो में। लेकिन अब जो है इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है इम्तियाज अहमद साहिबजादा, जो कि पाकिस्तान के एक बहुत ही फेमस सिविल सर्वेंट और ऑथर हैं।
तो हमने ये नहीं याद रखना किसने इस बुक को लिखा है, किससे रिलेटेड है, ये आपने जरूर याद रखना है। इनको बच्चा खान, बादशाह खान या फ़कीर अफगान कहा जाता था। और फ्रंटियर गांधी इसलिए क्योंकि ये नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर में जो है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव थे। और इन्होंने खुदाई खिदमतगार, सर्वेंट्स ऑफ गॉड या आप कह सकते हो रेड शर्ट्स के नाम से ये ऑर्गेनाइजेशन जानी जाती थी। नाइनटीन थर्टी से लेकर नाइनटीन फोर्टी सेवन तक इन्होंने वहां पे काम किया। तो याद रखना है खान अब्दुल गफ्फार खान, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम आप यहाँ पे देख रहे हो। और इवन आप एक बात और याद रख सकते हैं खान अब्दुल गफ्फार खान के बारे में, ये पहले फॉरेनर हैं, ये पहले फॉरेनर हैं जिनको भारत रत्न मिला था। और वो जो है वो इनको मिला था कौन से ईयर में, ये भी आप थोड़ा सा याद रख सकते हैं कि कौन से ईयर में इनको भारत रत्न जो है वो दिया गया था, नाइनटीन एटी सेवन में। तो याद रखना है nineteen eighty seven he became the first foreigner to win the Bharat Ratna. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, तो इसलिए याद रखना। इवन ये नॉमिनेट भी हो चुके थे नोबेल पीस प्राइज के लिए नाइनटीन एटी फाइव में, लेकिन एज सच इनको उस टाइम पीरियड पे नहीं मिला था, तो इसलिए आपने इनको याद रखना है। और अगर आपको एक क्वेश्चन मैं और बता दूं तो वो भी आपको जो है वो काम आ सकता है। इनको सरहदी गांधी भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? सरहदी गांधी। लेकिन ये यार कोई नया नाम नहीं है, ये फ्रंटियर गांधी का ही हिंदी नाम है, सरहदी गांधी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। United Nations International Women's Day is annually observed across the globe on which day? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन मैंने आपको पूछ लिया है क्योंकि ये बहुत ही बड़ा दिन होता है और आपको पता है कि आप अगर न्यूज़ सुनते हो, अगर आप वैसे भी कोई वेबसाइट खोल के बैठे हो तब भी जो है वो आपको ये पता लग जाएगा कि यार इंटरनेशनल वुमेन डे जो है वो कब मनाया जाता है। लेकिन इसमें सबसे बड़ी बात क्या है कि इसका थीम जो है वो क्या है। तो आंसर तो बहुत सिंपल हो गया, एट्थ ऑफ मार्च होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो थीम क्या है, women in leadership achieving an equal future in a COVID nineteen world. मतलब यार हमने जो है वो बहुत सी चीजें अचीव की हैं, खास करके वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर, क्योंकि एक रिपोर्ट जो है वो पब्लिश की गई थी वुमेन इन बिजनेस दो हज़ार इक्कीस। ये एक आप कह सकते हो अकाउंटिंग फर्म है ग्रांट थॉर्टन, जिन्होंने ये रिपोर्ट पब्लिश की थी। उन्होंने एक सर्वे किया, उन्होंने देखा कि यार पूरे वर्ल्ड के अंदर सीनियर मैनेजमेंट के अंदर इकतीस परसेंट वुमेन है ऑन एन एवरेज। पूरे ग्लोब में जो है वो इकतीस परसेंट जो वुमेन है वो सीनियर मैनेजमेंट के अंदर है, लेकिन इंडिया इनसे ऊपर है। इंडिया में ऑलमोस्ट उनतालीस परसेंट वुमेन जो है वो सीनियर मैनेजमेंट के अंदर शामिल हैं। तो इंडिया जो है वो थर्ड लार्जेस्ट कंट्री है जिसमें परसेंटेज ऑफ वुमेन जो है वो ज्यादा है सीनियर मैनेजमेंट के अंदर। तो सिर्फ एक दो बातों में लैक कर रहे हैं इंडिया की पार्लियामेंट के अंदर जो है वो वुमेन की रिजर्वेशन नहीं है, तो वो यहाँ पे होनी चाहिए। तो धीरे धीरे करके वो भी जो है वो चीजें क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी। It is to recognize the achievement of the women regardless of their nation, ethnic, language, culture, economic or the political. मतलब कहीं से भी बिलोंग करती हो तो हमने क्या करना है, उनकी अचीवमेंट को जो है सराहना है। और सिर्फ ऐसा ही नहीं कि यार वुमेन डे को ही सराहना है, हर रोज आपने जो है आपके घर में मदर हैं, बहन हैं, जो कोई भी हैं, तो आपने क्या करना है, रिस्पेक्ट करनी है। आपने जो है वो उनको और प्रोत्साहन देना है, जो भी वो काम करना चाहते हैं, जिसमें वो आगे बढ़ना चाहते हैं, तो कभी भी उनको जो है वो हमने डिमोटिवेट नहीं करना।
और the theme of International Women Day, women in leadership achieving an equal future in the COVID nineteen world. और बहुत बड़ा योगदान है वुमेन का कोविड नाइनटीन को आ, के साथ लड़ने के लिए, क्योंकि घर पे थे सब लोग, तो आपको भी पता लगा होगा कि किस तरह से वो काम करते थे और किस तरह से उनका सेक्रीफाइस जो है वो आगे आया। और ग्रांट थॉर्नटन उनकी तरफ से ये रिपोर्ट दी गई, women in business two thousand twenty one report, जिसमें बताया गया कि वर्ल्ड में सीनियर मैनेजमेंट के अंदर इकतीस परसेंट वुमेन है, लेकिन इंडिया में जो है वो उनतालीस परसेंट जो है वो सीनियर मैनेजमेंट के अंदर है। इसलिए इंडिया का रैंक जो है वो थर्ड है पूरे वर्ल्ड के अंदर women in senior management list के अंदर। तो इस बात को भी आप याद रखोगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। अब आते हैं वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर। इसमें पहला क्वेश्चन है, Ministry of Agriculture and Farmers Welfare signed M O U with whom for the promotion of agro forestry in silk sector. तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है कि सिल्क सेक्टर को हमने आगे बढ़ाना है, इसकी आ, खेती को, सिल्क वॉर्म्स को जो है वो उसकी खेती को आगे बढ़ाना है, ताकि मैक्सिमम टू मैक्सिमम लोग इसके साथ जुड़े और उनकी इनकम जो है वो क्या हो सके, इनहेंस हो सके। तो आंसर क्या होगा इसका, सेंट्रल सिल्क बोर्ड होगा। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, सेंट्रल सिल्क बोर्ड, और ये Ministry of Agriculture and Farmers Welfare मतलब नरेंद्र सिंह तोमर जी की बात हो रही है। और दूसरा जो सेंट्रल सिल्क बोर्ड है वो मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के अंडर आ गया, मतलब मैं बात कर रहा हूं किसकी, स्मृति ईरानी जी की। और आप यहां पे देख सकते हो as a part of M O U there will be implementation of agro forestry in the silk sector under the ongoing sub mission of agro forestry scheme, ताकि मैक्सिमम टू मैक्सिमम इनकम जो है वो यहाँ पे इनहेंस हो सके। तो इस चीज को आपने याद रखना है। और सिल्क इंडस्ट्री यार वैसे भी इंडिया के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कॉटन इंडस्ट्री भी इंडिया के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये दोनों ऐसे टेक्सटाइल के हमारे पास फीचर्स हैं जिसमें इंडिया जो है वो महारत हासिल करता है और हमारे पास बेस्ट क्वालिटी का कॉटन और सिल्क यहाँ पे मिल रहा है। तो इसलिए सेरिकल्चर को हमने क्या करना है, उसको आगे बढ़ाना है, चाहे वो सिल्क फार्मिंग हो, चाहे वो कल्टीवेशन ऑफ सिल्क वॉर्म्स हो, चाहे वो प्रोडक्शन ऑफ सिल्क हो, किसी भी तरह से हो, हमने उसको आगे बढ़ाना है। तो to incentivise farmers to take up sericulture based agroforestry model, silk की खेती करें वो। The so support the production of famous Indian silks will increase the quality as well as the production capacity of silk in India, ताकि सिल्क की कैपेसिटी इंडिया की बढ़े, प्रोडक्शन बढ़े, एक्सपोर्ट बढ़ेगा, तो इनकम जो है वो अपने आप ही क्या हो जाएगी, इनहेंस हो जाएगी। तो नरेंद्र सिंह तोमर जी के बारे में याद रखना है, कॉन्स्टिट्यूएंसी उनकी मोरिना है, मध्य प्रदेश। और साथ ही साथ आप याद रख सकते हो कि जो हमारे पास स्मृति ईरानी जी, उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी शायद सारे बच्चों को पता होगा कि राहुल गांधी जी को हराया था उन्होंने, तो आंसर क्या होगा, अमेठी होगा। तो उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी अमेठी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, All major programs of Ministry of Women and Child Development brought under which umbrella scheme. तो जितने भी Ministry of Women and Child Development से जुड़े हुए प्रोग्राम थे उनको जो है वो कितनी स्कीम्स के अंदर मर्ज कर दिया या एक स्कीम के अंदर कर दिया गया, तीन के अंदर कर दिया, क्योंकि ऑप्शन आपको यहाँ पे ऑल ऑफ these भी जो है वो मिलेगा। बिल्कुल, तो फटाफट बताएंगे कौन कौन सी स्कीम्स हैं जिसके अंदर मर्ज कर दिए गए। यस, सबके बच्चों के आंसर सही है। आंसर क्या होगा, ऑल ऑफ these.
आ, सारी की सारी स्कीम्स जो हैं वो तीन स्कीम्स के अंदर जो है वो मर्ज कर दी गई हैं। जैसे कि आप देख सकते हो सक्षम आंगनवाड़ी एंड पोषण टू पॉइंट ओ, तो मतलब इसके अंदर जो है वो मर्ज कर दिया। ये स्कीम जो है वो क्यों स्टार्ट की गई थी सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, तो नाम से पता लग रहा है यार क्यों स्टार्ट की गई होगी। इसका मेन लक्ष्य था कि हमने न्यूट्रिशन कंटेंट को बढ़ाना है, हमने लोगों की आउटरीच जो है आउटकम या डिलीवरी पर्पस को हमने बढ़ाना है ताकि मैक्सिमम टू मैक्सिमम लोगों को पोषण जो है वो मिल सके, मैक्सिमम टू मैक्सिमम लोगों को न्यूट्रिशियस वैल्यू मिल सके। नेक्स्ट था मिशन वत्सल्य, जो कि अगेन इंपॉर्टेंट था, चाइल्ड प्रोटेक्शन सर्विसेज और उनकी वेलफेयर सर्विसेज के लिए मिशन स्टार्ट किया गया था। नेक्स्ट था मिशन शक्ति, ये वुमेन एम्पावरमेंट के लिए स्टार्ट किया गया था, वुमेन को प्रोटेक्शन देने के लिए जो है वो स्टार्ट किया गया था। तो ये तीनों स्कीम्स के अंदर जो है वो बाकी सारी स्कीम्स को क्या कर दिया गया है, मर्ज कर दिया गया। तो क्वेश्चन तो ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी आपको तीन स्कीम्स के बारे में थोड़ी सी जानकारी यहां से मिल सकती है। और आपको पता है Ministry of Women and Child Development कौन है, वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट है स्मृति ईरानी जी, उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी में बता चुका हूं अमेठी है। तो आप यहां पे देख सकते हो classifies major program under three umbrella schemes, Mission Poshan two point oh, Mission Vatsalya and Mission Shakti for better implementation of the government scheme specially for the women. So so, uh, सारी स्कीम्स को अच्छे से चला सकें और बहुत ज़्यादा स्कीम्स ओवरलैप कर रही हैं तो इसलिए क्या कर दिया गया, मर्ज कर दिया गया। और दो हज़ार ग्यारह का अगर सेंसस देखोगे वुमेन और चिल्ड्रन की अगर पॉपुलेशन बात करें तो सड़सठ पॉइंट सात परसेंट है, इसलिए इनको सबसे पहले जो है वो हमें क्या करना चाहिए, फोकस करना चाहिए, इनकी डेवलपमेंट के ऊपर काम करना चाहिए। और रिसेंटली एक एम ओ you sign हुआ था Ministry of Women and Child Development का, किसके साथ, आयुष मिनिस्ट्री के साथ। और वो क्या था कि माल न्यूट्रिशन को हमने क्या करना है, कम करना है पोषण अभियान के थ्रू, जिसकी हम बात कर रहे थे पोषण टू पॉइंट ओ। और स्मृति ईरानी की कॉन्स्टिट्यूएंसी अमेठी, तीन बार हम डिस्कस कर चुके हैं एक ही दिन के अंदर, तो आप सोच सकते हो कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, who collaborated with Sahi Pay to promote nano entrepreneurship among youth in the financial service sector. तो एक सिंपल वर्ड में अगर मैं इस क्वेश्चन को लूंगा तो आप कह सकते हो कि ये एम ओ you sign किया गया है ताकि हम फाइनेंशियल लिटरेसी को क्या कर सकें, इंप्रूव कर सकें यूथ्स के अंदर, ताकि मैक्सिमम टू मैक्सिमम लोग अगर फाइनेंशियल लिटरेसी के साथ जुड़ेंगे तो वो सेविंग कर सकते हैं, पैसे का सही इस्तेमाल कर सकते हैं। और साही पे जो है वो एक एंड्रॉयड बेस्ड इंटीग्रेटेड प्लेटफॉर्म है जो कि मणिपाल बिजनेस सॉल्यूशंस की तरफ से डेवलप किया गया है ताकि वो इस तरह की फाइनेंशियल लिटरेसी को आगे बढ़ा सकें। तो किसने साइन किया है तो आप देख सकते हो, बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन आप यहाँ पे नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन है, सेबी आपको पता है, अजय त्यागी जी इसके हेड हैं और नाइनटीन एटी एट में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। नीति आयोग दो हज़ार चौदह पंद्रह में एस्टेब्लिश किया गया, इसके हेड जो है वो प्राइम मिनिस्टर होंगे। National Payment Corporation of India again अपने आप में एक इंपॉर्टेंट है, दिलीप असबे जी इसके हेड हैं। लेकिन आंसर जो है वो ये तीनों नहीं है, आंसर क्या होगा, ए होगा नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, क्योंकि बात क्या हो रही है स्किल्स की, तो स्किल्स को इंप्रूव करना है तो बाय डिफॉल्ट यूथ को हमें क्या करना पड़ेगा, फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करनी पड़ेंगी, उनको सिखाना पड़ेगा कि किस तरह से आप इसको यूज कर सकते हो। तो आपने याद रखना है कि already National Skill Development Corporation का एक मिशन जो है वो चल रहा है जिसको कहते हैं ई स्किल पोर्टल। तो आपने याद रखना है कौन सा पोर्टल है वो, ई स्किल पोर्टल। तो उस ई स्किल पोर्टल के थ्रू जो फाइनेंशियल लिटरेसी प्रोवाइड की जाएगी। तो याद रखना है साही पे के साथ ये या सही पे के साथ मिलके किया जा रहा है। तो online entrepreneurship programme e skill India portal, उसके थ्रू ये आ, सारी की सारी एक्सेसिबिलिटी प्रोवाइड की जाएगी। और it will provide youth an opportunity to explore self employment for sustainable livelihood. अब अगर उनको फाइनेंशियल लिटरेसी मिलेगी तो नॉलेज गेन कर रहे हैं, इसका मतलब उनको सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करने में हेल्प मिलेगी, जिससे वो अपना जीवन आगे बढ़ा सकते हैं। और नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन और सही पे will also organise serious और the various digital and the on ground initiative to create wider awareness about the digital financial literacy. और डिजिटल इंडिया का जमाना है तो बाय डिफॉल्ट डिजिटल इंडिया को आगे बढ़ाना होगा अगर आप फाइनेंशियल अवेयरनेस क्रिएट करोगे। और recently National Skill Development Corporation and LinkedIn ने अनाउंस की थी पार्टनरशिप, वो भी सेम काम के लिए कि हमने स्किल्स प्रोवाइड करनी है यूथ को ताकि एम्प्लॉयबिलिटी बढ़ सके। तो एन एस डी सी का एक जो टाई अप है वो किसके साथ हो गया, एन एस डी सी का एक टाई अप जो है वो हो गया है हमारे पास सही पे के साथ, और दूसरा टाई अप किसके साथ हो गया, लिंक्डइन के साथ। ये दोनों चीजें आप याद रखेंगे। और रिसेंट जो न्यूज में आता है वो भी मैं आपको साथ साथ में बताता रहता हूं, इसलिए याद जरूर रखें। और जो चीजें ऑप्शन में दी होती हैं वो जरूर याद कर लिया करो। अगर कुछ इंपॉर्टेंट होता है, जैसे सेबी का क्वेश्चन आता है कि किस ईयर में स्टैब्लिश किया गया था, नाइनटीन एटी एट में, लेकिन ये स्टेचुटरी कौन से ईयर में बना, नाइनटीन नाइंटी टू में। नीति आयोग आपको पता है कि चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर होंगे, सी ई ओ कौन है इसके, अमिताभ कांत, और डिप्टी चेयरमैन कौन है, डिप्टी चेयरमैन जो है वो इसके हैं राजीव कुमार। तो ये चीजें जो है वो आपने याद रखनी है। National Payment Corporation of India हमने कल ही डिस्कस किया है, और इनके हेड कौन है, दिलीप असबे। तो इस तरह से आपने चीजों को रिकॉल करते रहना है। नेक्स्ट आते हैं, एक बुक फिर से आ चुकी है। पहले हमने खान अब्दुल गफ्फार खान जी की ऑटोबायोग्राफी के बारे में पढ़ा, अब हम यहाँ पे जान रहे हैं Dynasty to Democracy the untold story of Smriti Irani triumph authored by whom. तो एक बुक लिखी गई है यार जिसका नाम है डायनेस्टी टू डेमोक्रेसी। मतलब ये गांधी परिवार से जो है यहाँ पे खड़ा होता था बंदा, मतलब कोई भी खड़ा होता था, चाहे वो सोनिया गांधी जी हैं चाहे वो राहुल गांधी जी हैं, तो उनकी एक डायनेस्टी रूल चल रहा था, तो उसको किस तरह से जो है वो कोई और बंदा जो है वो ले गया। मतलब स्मृति ईरानी दो हज़ार उन्नीस में वो इलेक्शन जीत गई थी अमेठी से, तो उसके बारे में ये बुक जो है बताती है। और ये बुक किसने लिखी है, अनंत विजय ने। लेकिन ये बुक पहले हिंदी में लिखी जा चुकी है, इसको इंग्लिश में कन्वर्ट किया है अनंत विजय ने। तो याद रखना, इंपॉर्टेंट बुक है, फिर से हमारी मिनिस्ट्री से रिलेटेड होगी, डायनेस्टी टू डेमोक्रेसी। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, इसको पहले हिंदी में रिलीज किया गया था, अमेठी संग्राम, क्या था, ऐतिहासिक जीत, ऐतिहासिक जीत अनकही दास्तां was published in December two thousand twenty, लेकिन अब इसका इंग्लिश वर्जन जो है वो रिलीज किया जा रहा है। और स्मृति ईरानी की अमेठी के अंदर सक्सेस और उनके पॉलिटिकल मेथड जिस तरह से वो जीती, क्योंकि दो हज़ार चौदह में वो सेम जगह से हारी थी राहुल गांधी से, लेकिन अब सेम जगह से जो है वो जीत चुकी थी। और राहुल गांधी जी फिर वायनाड से एक जगह पे और भी खड़े हुए थे, वो वहां से जीत गए थे। तो बुक का नाम और बुक के ऑथर जो है वो आपने जरूर याद रखना है।
नेक्स्ट आते हैं, which state has approved to set up a new department called Department of Mission Shakti to strengthen both the rural and urban self help groups in the state. तो अपने आप में एक बहुत ही अच्छी चीज जो है वो स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से स्टार्ट की गई है। ऑलमोस्ट हम आ, हर रोज जो है वो स्टेट के बारे में कुछ ना कुछ बात जो है वो जरूर करते हैं ताकि आपको जो है वो स्टेट के बारे में पता लगे, और इवन हम धीरे धीरे करके सारी स्टेट्स को कवर करते रहते हैं ताकि आपको कोई भी दिक्कत जो है वो उसके अंदर ना आ सके। और one of my favourite chief minister जो हैं वो वहां पे काम कर रहे हैं, इसका मतलब आंसर क्या होगा इसका? ओडिशा होगा दोस्तों। ओडिशा ने ये डिपार्टमेंट बनाया, डिपार्टमेंट ऑफ मिशन शक्ति, ताकि सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, क्योंकि उसमें औरतें ज्यादा काम करती हैं तो इसलिए नाम क्या रखा गया, मिशन शक्ति। और रूरल और अर्बन के जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं स्टेट के अंदर उसको सशक्त किया जाएगा, उनको और मजबूत किया जाएगा, उसमें फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड की जाएगी। और ओडिशा अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेट है क्योंकि चीफ मिनिस्टर है नवीन पटनायक जी और गवर्नर कौन है, गणेशी लाल जी। और ओडिशा बहुत इंपॉर्टेंट स्टेट है because यहाँ पे आपको मिलेगा भीतरकनिका नेशनल पार्क, यहीं पे आपको मिलेगा सतकोशिया टाइगर रिजर्व, यहीं पे आपको मिलेगा Simlipal biosphere reserve, Simlipal biosphere reserve out of eighteen one biosphere reserve is in Odisha. और एक और कर चुके हैं नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व भी आज हम कर चुके थे, दो बायोस्फीयर बायोस्फीयर रिजर्व अठारह में से कर चुके हैं। और यहीं पे आपको मिलेगा हीराकुद डैम। हीराकुद डैम जो है वो ओडिशा का या पूरे इंडिया का आप कह सकते हो इवन लॉन्गेस्ट डैम है, और कौन सी रिवर के ऊपर है, महानदी रिवर के ऊपर है। तो बहुत सी इंफॉर्मेशन ओडिशा के बारे में आपको मिल चुकी है और एक नया डिपार्टमेंट उन्होंने क्रिएट कर दिया है ताकि सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को हम क्या कर सकें, सशक्त कर सकें। तो directorate of mission Shakti and Odisha livelihood mission दोनों को मर्ज कर दिया गया है और इफेक्टिव इंटरेक्टिव प्लेटफॉर्म बनेगा ताकि सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को हम मजबूत कर सके, उसमें फाइनेंशियल असिस्टेंस वगैरह प्रोवाइड की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, which bank launched smart up Unnati for women entrepreneurs. तो यार एक बैंक ने एक लक्ष्य जो है वो लिया है ताकि हम औरतों को और सशक्त कर सकें। फिर से आज जो है वो बात ज्यादा औरतों की हो रही है because किस लिए, वुमेन डे के कारण या इंटरनेशनल वुमेन डे के कारण। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम एक ही दिन जो है वो वुमेन को रिस्पेक्ट दें और बाकी दिन रिस्पेक्ट ना दें, ऐसा नहीं करना हमने। ये सिर्फ एक उनको सम्मानित करने के लिए, अदरवाइज सारे दिन ही जो हैं वो उनके ही हैं और हमने उनको जो है वो सम्मानित करते रहना है। तो स्मार्टअप उन्नति प्लेटफॉर्म जो है वो कौन से बैंक की तरफ से स्टार्ट किया गया, ये आपने जो है वो याद रखना है। और बहुत से बच्चे जो है वो आंसर बता चुके हैं। स्मार्ट अप उन्नति जो है वो एच डी एफ सी की तरफ से स्टार्ट किया गया है। वुमेन एंटरप्रेन्योर्स को ट्रेन करना है, नए वुमेन एंटरप्रेन्योर्स को मेंटरशिप प्रोवाइड करनी है, नए स्टार्टअप्स जो वुमेन खोल रही हैं उनको हमने और आगे बढ़ाना है, नया स्टार्टअप इकोसिस्टम जो है वो पैदा करना है, जो भी चैलेंजेस आ रहे हैं उसको हमने दूर करना है। ये एच डी एफ सी ने लक्ष्य लिया है और उनका लक्ष्य है कि तीन हज़ार से भी ज्यादा वुमेन एंटरप्रेन्योर्स को हम क्या करेंगे, एक साल के अंदर जो है वो सशक्त करके रहेंगे जो नए स्टार्टअप्स को खोलना चाहते हैं। तो एच डी एफ सी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सी ई ओ और एम डी कौन है, शशिधर जगदीशन, याद रखेंगे शशिधर जगदीशन। और साथ ही साथ हेडक्वार्टर जो है वो मुंबई महाराष्ट्र, टैगलाइन है we understand your world. तो आप यहां पे देख सकते हो H D F C launch smart up Unnati progress for women for women entrepreneurs. और आप यहां पे देख सकते हो एक साल के अंदर वुमेन एंटरप्रेन्योर्स को और आगे बढ़ाना है, जो भी उनके गोल हैं उनको अचीव करने में हेल्प करनी है। ये H D F C bank की तरफ से टारगेट रखा गया कि more than three thousand women जो कि एंटरप्रेन्योर एसोसिएटेड है उनको इस प्रोग्राम के थ्रू जो है वो उन्नत किया जाएगा। उनको मेंटरशिप प्रोवाइड की जाएगी, उनको अपना बिजनेस एक्सपैंड करने में हेल्प दी जाएगी और नए एक्सपीरियंस से जागरूक जो है वो करवाया जाएगा। तो मतलब कोई भी चैलेंजेस हैं जो वो फेस कर रहे हैं उसको दूर किया जाएगा। और शशिधर जगदीशन एम डी और सी ई ओ, टैगलाइन वही understand your world. Next question के ऊपर आते हैं और आप ये भी देख सकते हो कि एच डी एफ सी को as a private sector bank जो है वो कब बनाया गया था, नाइनटीन नाइंटी फोर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, Which company will support one million women entrepreneurs in rural India by its newly launched Women Will web platform? तो यार नई रूरल इंडिया में फिर से वुमेन एंटरप्रेन्योर्स को जागरूक किया जाएगा। फिर से एक क्वेश्चन वुमेन एंटरप्रेन्योर से रिलेटेड, तो बहुत सी चीजें हो गई हैं, तो इसको यार नोट डाउन जरूर कर लेना जितनी भी चीजें मैं आपको बता रहा हूँ। तो कौन सी कंपनी जो है वो एक मिलियन वुमेन एंटरप्रेन्योर्स को रूरल इंडिया के अंदर जो है वो सशक्त करेगी, उनको जो है वो मजबूत बनाएगी। तो वो एक प्रोग्राम के तहत जो उनका वेब प्लेटफॉर्म है वुमेन will, तो इससे भी आप आंसर बता सकते हो कि वुमेन will platform जो है वो किसने स्टार्ट किया था, ये किसने स्टार्ट किया था, गूगल ने। तो आंसर क्या होगा इसका, बी होगा। तो आप यहां पे देख सकते हो Google announce twenty five million rupee impact fund lend support to one million female entrepreneurs in India. उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस जो है वो प्रोवाइड की जाएगी, उनको बिजनेस ट्यूटोरियल सिखाए जाएंगे, उनको मेंटरशिप प्रोवाइड की जाएगी, एक्सेलरेटर प्रोग्राम ताकि वो बिजनेस को आगे बढ़ा सके, और ये वुमेन will platform के साथ जो है वो स्टार्ट किया जाएगा। मतलब इसमें क्वेश्चन और है कि वुमेन will platform कौन सी कंपनी के द्वारा स्टार्ट किया गया, गूगल की तरफ से स्टार्ट किया गया। तो five lakh five lakh U S D मतलब पांच lakh dollar will be provided to NASSCOM. NASSCOM को दिए जाएंगे, National Association of Software and Service Companies को, ताकि वो एक लाख वुमेन को और जो कि एग्री सेक्टर से रिलेटेड हैं उनको फाइनेंशियल लिटरेसी, डिजिटल लिटरेसी के बारे में जागरूक करवा सकें, ताकि वो सशक्त हो सकें, आगे बढ़ सकें। और सुंदर पिचाई जी ने कहा है कि इंटरनेट साथी प्रोग्राम जो है वो बहुत अच्छे से कंप्लीट हुआ, तो उसके बारे में उन्होंने धन्यवाद दिया है। उन्होंने उनके साथ मिलकर दो ऑर्गेनाइजेशन ने ये दो हज़ार पंद्रह में एक प्रोग्राम चलाया था जिसका नाम था इंटरनेट साथी, जिसमें जो वुमेन रूरल कम्युनिटी से बिलोंग करती हैं, रूरल कम्युनिटी में काम कर रही हैं, उसमें डिजिटलाइज करना है, उसको डिजिटल लिटरेसी उनको प्रोवाइड करनी थी। और ये गूगल इंडिया का था, इंटेल का प्रोग्राम था और टाटा ट्रस्ट का प्रोग्राम था जो दो हज़ार पंद्रह में लॉन्च किया गया था। तो याद रखना है इंटरनेट साथी प्रोग्राम जो है वो खत्म हो चुका है और अब एक नया प्रोग्राम स्टार्ट हुआ है वुमेन will, women entrepreneurship के लिए। नेक्स्ट आते हैं Denmark to set up centre of excellence for the dairy sector in which state, ताकि उस स्टेट का जो है वो डेयरी सेक्टर और ज्यादा बढ़ सके। ऑलरेडी वो पूरे इंडिया का सेकंड नंबर पे आता है मिल्क प्रोड्यूसिंग के अंदर, और वो स्टेट कौन सी है हमारे पास, राजस्थान। एरिया वाइज अगर आप देखोगे सबसे बड़ी स्टेट आपके पास कौन सी आएगी, राजस्थान, और राजस्थान ही क्या है इसका आंसर है। तो आप देख सकते हो centre of excellence in Rajasthan dairy sector setup collaboration with the Denmark. तो आपके लिए इंपॉर्टेंट कंट्री हो जाता है यहाँ पे कौन सा, यहाँ पे इंपॉर्टेंट कंट्री हो जाता है आपके पास डेनमार्क। डेनमार्क के बारे में याद रखेंगे, कैपिटल कोपेनहेगन और करेंसी जो है वो दानिश क्रोन होगी और प्राइम मिनिस्टर मेटे फ्रेडरिक्सन है। लेकिन आपने मेन चीज याद क्या रखनी है, capital and the currency.
तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि अर्बन एरियाज जो कि उदयपुर में हैं वहाँ पे वाटर कंजर्वेशन और प्योरिफिकेशन वर्क्स में सहायता प्रोवाइड की जाएगी, टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड की जाएगी। जो कैटल रेयरर्स हैं, मतलब जो पशुपालन के अंदर है, उनको बेटर फैसिलिटी मिल सके, ताकि डेयरी साइंस और टेक्नोलॉजी के अंदर उनको जागरूकता देके नई टेक्नोलॉजी के बारे में बता के मिल्क प्रोडक्शन को इंक्रीज किया जा सके। और Rajasthan second highest milk producing state है इंडिया की, eleven percent of the total milk production जो है वो वहीं से होती है। फर्स्ट आपको पता है गुजरात है, लेकिन दूसरे नंबर पे कौन है? राजस्थान है। तो राजस्थान के बारे में आप थोड़ा सा याद रख सकते हो। नेशनल पार्क्स कौन से हैं राजस्थान के, ये याद रखोगे। यहाँ पे आपको मिल जाएगा डेजर्ट नेशनल पार्क, यहीं पे आपको मिल जाएगा कलादेवगना नेशनल पार्क, यहीं पे आपको मिल जाएगा रणथंभौर नेशनल पार्क, बहुत ही इंपॉर्टेंट, और यहीं पे आपको मिलेगा सरिस्का टाइगर रिजर्व। तो ये सारे के सारे याद रखने हैं, desert national park, Keoladeo Ghana national park, Ranthambore and the Sariska national या टाइगर रिजर्व। और आपको पता है कि यहाँ के गवर्नर जो हैं वो कौन है? गवर्नर यहाँ के आपको मिलेंगे आ, कलराज मिश्रा जी। तो याद रखना है कलराज मिश्रा जी जो है वो क्या है? गवर्नर हैं। और चीफ मिनिस्टर मेरे ख्याल से पता होगा, रिसेंटली डिस्प्यूटेड स्टेट थी because deputy chief minister और चीफ मिनिस्टर में जो है वो आ, लड़ाई हो चुकी थी, और डिप्टी चीफ मिनिस्टर यहाँ पे सचिन पायलट थे लेकिन अभी नहीं है, और अभी जो है वो चीफ मिनिस्टर है हमारे पास अशोक गहलोत जी। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं और ये आप पिक्चर से कवर करोगे, veteran Indian athlete Ishar Singh Deol dies. तो याद रखना है, इवन आप इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में भी जो है वो कवर कर सकते हो, और बहुत ही फेमस नाम है और इनका अपने आप में जो है वो एक बहुत ही काबिलियत जो है वो रखते हैं। तो इनका यार देहांत हो गया, लेकिन आपको एग्जामिनर दो तीन चीजें पूछ सकता है इसमें से कि एक तो ये ध्यानचंद नेशनल अवार्डी है, मतलब इनको नेशनल अवार्ड मिल चुका है, ध्यानचंद नेशनल अवार्ड मिल चुका है, इनका नाम याद रखना है, ईशर सिंह देओल हैं, वेटरन इंडियन एथलीट हैं। तो आपको पूछा जा सकता है कि कौन सी गेम से ये संबंध रखते थे, तो इस तरह से आपको पूछा जा सकता है, या आपको पूछा जा सकता है कि क्या थे, तो आपने याद रखना है एथलीट थे ये। और नाइनटीन फिफ्टी वन में he has won many medals for the country and the state, मतलब नाइनटीन फिफ्टी वन से लेके अब तक जो है वो इन्होंने बहुत से मेडल जो हैं वो जीते हैं। तो इस चीज को आपने याद रखना है। तो मैक्सिमली ये शॉर्ट पुट के अंदर और डिस्कस थ्रो के अंदर पार्टिसिपेट करते थे। नाइनटीन फिफ्टी वन से लेकर सिक्सटी तक जो है वो इन्होंने बहुत ही तेजी से जो है वो ग्रोथ जो है वो की है, और पंजाब एथलीट्स में इनका नाम जो है वो बहुत ही आगे लिया जाता है। और इवन आपने याद रखना है नाइनटीन एटी टू में the first Asian veteran athlete meet के अंदर ये इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था सिंगापुर के अंदर। और फर्स्ट एशियन गेम्स आपने याद रखनी है कौन से ईयर में हुई थी, नाइनटीन फिफ्टी वन में। तो दो तीन चीजें नाम याद रखेंगे। और पंजाब से बिलोंग करते हैं, चंडीगढ़ में इनका जो है वो देहांत हुआ है, लेकिन साथ ही साथ याद रखना है कि एथलीट थे और ज्यादातर शॉर्ट पुट और डिस्कस थ्रो में आ, खेलते थे। नेक्स्ट आते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में है the Jan Aushadhi Divas was also known as the generic medicine day is annually observed across India on which day. तो इंडिया में जन औषधि दिवस मनाया जाता है, तो आपको पता है जन औषधि केंद्र हैं ताकि मेडिसिन जो है वो आपको सस्ती मिल सके। इवन नाइन्टी परसेंट कम प्राइस पे आपको मेडिसिन मिल जाती है, जो बाहर की कॉस्ट जो है वो अलग डिस्पेंसरीज में अलग अलग तरह की हैं। तो जन औषधि दिवस कौन से दिन मनाया गया ये आपने जो है वो बताना है। तो एक सिंपल क्वेश्चन और आंसर क्या होगा इसका, सेवन्थ मार्च, मतलब वुमेन डे से एक दिन पहले जन औषधि दिवस मनाया गया। इवन एक जन औषधि वीक था एक मार्च से लेके सेवन्थ मार्च तक, तो ये जन औषधि वीक जिस दिन खत्म हुआ उसी दिन जन औषधि डे जो है वो मनाया गया। तो आप देख सकते हो थर्ड जन औषधि दिवस March seven two thousand twenty one, theme क्या था, सेवा भी और रोजगार भी, मतलब लोगों की सेवा यार, कम पैसे में आपको मेडिसिन मिल रही है, रोजगार भी मिल रहा है। जो लोग ऐसा काम कर रहे हैं, जो मेड, ये मेडिकल शॉप्स जो जन औषधि केंद्र हैं वो खोल के बैठे हुए हैं, तो उनको रोजगार भी मिल रहा है। तो मेन एम यही है कि प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना के तहत जो है वो लोगों को अफोर्डेबल प्राइस पे जो है वो मेडिसिन उपलब्ध करवाई जा सके। थीम क्या है, सेवा भी रोजगार भी। और सेवन्थ मार्च दो हज़ार उन्नीस को पहला और दो हज़ार बीस में दूसरा और अब दो हज़ार इक्कीस में तीसरा जन औषधि दिवस और या आप कह सकते हो जेनरिक मेडिसिन डे जो है वो हमने मनाया है। और प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने डेडिकेट किया सेवन फिफ्टी मतलब सेवेंटी फाइव हंड्रेड जन औषधि, मतलब सेवेंटी फिफ्थ हंड्रेड जन औषधि केंद्र जो है वो बनाया गया कहां पे, मेघालय के अंदर। इस बात को थोड़ा सा याद रख लें, एग्जामिनर यहां से क्वेश्चन को उठा सकता है, इंपॉर्टेंट है। तो अगले आ, उसके ऊपर आते हैं सेक्शन के ऊपर, और वो है हमारा वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट। और उसमें पहला पॉइंट है Border Road Organisation builds two hundred feet the bridge of compassion across Rishi Ganga river in Uttarakhand. तो आपको पता है यार अभी वहां पे जो है वो बस्ट हुआ था क्लाउड, जिसके कारण जो है वो वहां पे बहुत सी तबाही जो है वो उत्तराखंड में आ चुकी थी, जिसके कारण जो है वो वहां पे अब जो है वो एक ब्रिज बनाया गया ऋषि गंगा रिवर जो कि टूट चुका था, तो उसके ऊपर जो है वो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से दो सौ फीट का एक ब्रिज बनाया गया जिसको नाम दिया गया है the bridge of compassion. तो इसको याद रखना है, सात फरवरी के आसपास जो है वो फ्लैश फ्लड्स आए थे ऋषि गंगा रिवर के ऊपर, जिसके कारण ये पुल जो है वो टूट चुका था, खास करके ऋषि गंगा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है वो पूरा का पूरा बह चुका था, तो इसलिए इस ब्रिज को जो है वो नाम दिया गया है the bridge of compassion. Next आते हैं, India over performed by seventy sixty five positions in frontier tech among developing countries. Again एक रिपोर्ट है conference on trade and development, तो याद रखना है conference on trade and development मतलब यूनाइटेड नेशन की ऑर्गेनाइजेशन जिसकी तरफ से ये दिया गया है कि इंडिया जो है वो बहुत ही अच्छे से परफॉर्म किया है बाकी कंट्रीज के मुकाबले, और ये टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन रिपोर्ट है दो हज़ार इक्कीस की। ये किसने दिया पहले तो ये याद रखना है, technology and innovation report दो हज़ार इक्कीस की दी गई है U N C T A D की तरफ से, और एक सौ अट्ठावन कंट्रीज को जो है वो रैंक किया गया जिसने टेक्नोलॉजी के अंदर जो है वो अच्छा काम किया है और अपनी जी डी पी से बहुत आगे का जो है वो काम किया है, मतलब उतनी उनकी जी डी पी है नहीं तो उससे बहुत अच्छा परफॉर्म जो है वो उन्होंने किया है। तो ओवर परफॉर्म्ड इसलिए लिखा है कि इंडिया ने ओवर परफॉर्म किया है। तो आप देख सकते हो इंडिया का रैंक जो है वो आ, कितना है, ये आपने जो है वो साथ में जरूर याद रखना है। इंडिया का रैंक जो है वो फोर्टी थर्ड है। तो इसको मैं जरूर क्वेश्चन एंड आंसर की फॉर्म में कन्वर्ट करके पूछूंगा आपसे आने वाले दिनों के अंदर, तो आपने याद रखना है कि इंडिया का rank technology and innovation report दो हज़ार इक्कीस में फोर्टी थर्ड है और इंडिया ने अच्छे से जो है वो इसके अंदर परफॉर्म किया है।
Next, external affair minister doctor S Jaishankar ji ने एक new cultural centre of high commission of India खोला है, कहां पे? ढाका के अंदर। तो सिंपल क्वेश्चन है, बस बांग्लादेश के अंदर जो है वो एक नया cultural centre of high commission खोला गया, ये आपने याद रखना है। Next, Axis bank launched WhatsApp banking service. तो यार फिर से व्हाट्सएप बैंकिंग का बहुत से बैंक जो है वो खोल रहे हैं, पहले आई सी आई सी आई भी जो है वो खोल चुका है, मतलब अपनी सर्विसेज जो है वो इस तरह से वो ओपन कर रहे हैं। तो सिंपल है, जस्ट याद रखना है बस। Next, SpaceX successfully test Starship S N ten prototype rocket. तो एक रॉकेट जो है वो स्पेसएक्स की तरफ से जो है वो लॉन्च किया गया। इसका पहले भी वो दो बार टेस्ट कर चुके हैं, लेकिन दो अटेम्प्ट जो है वो उनके फेल हो चुके थे। ये भी अटेम्प्ट जो है वो फेल होता होता रह गया, क्योंकि ये रॉकेट जो है वो दस हज़ार किलोमीटर ऊंचाई पे गया, मतलब एल्टीट्यूड पे गया, फिर वापस आ गया, लेकिन वापस आने के छह मिनट के बाद जो है वो क्या हो गया, ये एक्सप्लोड कर गया। फिर भी स्पेसएक्स इसको जो है वो सक्सेसफुली मान रहा है, तो हम भी जो है वो सक्सेसफुली बता रहे हैं इसको। तो SpaceX successfully tested Starship S N ten prototype rocket. तो याद रखना है ये जो स्टारशिप है बेसिकली ये स्पेसएक्स की तरफ से ही डेवलप किया गया है, ताकि जो मून के ऊपर या मार्स के ऊपर या जितनी भी दूर डेस्टिनेशंस है उसमें पेलोड या लोगों को भेजा जा सके। India retains Anthony de Mello Trophy by defeating England in two thousand twenty twenty one test series. तो आपको पता है यार इंडिया ने जो है वो टेस्ट सीरीज जीत ली है, तो अपने आप में एक बहुत ही आप कह सकते हो ऐतिहासिक मोमेंट कि एक टेस्ट सीरीज जो है वो इंडिया की तरफ से जीती गई है, और वो टेस्ट सीरीज इंग्लैंड के साथ थी और इन्होंने चार मैच की जो सीरीज है वो तीन एक से जो है वो जीत ली है। मतलब लास्ट के तीनों मैच जो है वो किसने जीत ली है, इंडिया ने जीत लिए हैं। तो इस चीज को याद रखना है। और बहुत ही इंपॉर्टेंट एक बात आपको बताना चाहूंगा कि जो अश्विन है, Ravichandran Ashwin became the first Indian cricketer जो कि तीस विकेट लेते हैं in a test series twice, दो बार लगातार जो है, मतलब लगातार नहीं कह सकते, मतलब कॉन्टिन्यूसली नहीं है, दो बार उन्होंने टेस्ट क्रिकेट के अंदर तीस विकेट्स को जो है वो लिया है। ये पहले इंडियन क्रिकेटर बन चुके हैं, बिल्कुल, तो याद रखना है। और ऐसे भी पहले क्रिकेटर बन चुके हैं, मतलब ऐसे बॉलर बन चुके हैं फर्स्ट जिन्होंने दो सौ बार दो सौ टाइम्स जो है वो लेफ्ट हैंडर्स को जो है वो आउट किया है। तो सिर्फ एक दो पॉइंट्स हैं जो आप यहाँ पे रिकॉल कर सकते हो, लेकिन अदरवाइज इंडिया जो है वो इस सीरीज को जीत चुका है। और इस सीरीज का नाम याद रखना है एंथनी दी मेलो ट्रॉफी, जो कि इंडिया जो है वो जीत चुका है। और प्लेयर ऑफ the series कौन है? रविचंद्रन अश्विन। नेक्स्ट आते हैं सेवंथ और एट्थ ऑफ मार्च दो हज़ार इक्कीस के आंसर के ऊपर। क्वेश्चन था India shares longest international boundary with which country. तो आंसर यार बहुत ही सिंपल था। आंसर क्या था इसका? आंसर था बांग्लादेश, क्योंकि मैं आपको हिंट दे चुका था कि चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की बाउंड्री जो है इंडिया किसके साथ शेयर कर रहा है, बांग्लादेश के साथ। और आपने याद रखना कि बांग्लादेश के साथ कौन कौन सी स्टेट्स बाउंड्री शेयर कर रही हैं। तो यार एक तो क्लियर ही है, वेस्ट बंगाल, उसी से तो अलग किया गया जो कि बांग्लादेश बना। असम आ जाएगा इसका, और साथ में मेघालय आ जाएगा नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में, त्रिपुरा यहाँ पे आ जाएगा और मिजोरम आ जाएगा। तो याद रखना है मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, वेस्ट बंगाल और असम, ये पांच स्टेट जो हैं वो बांग्लादेश के साथ बाउंड्री शेयर कर रही हैं, तो बिल्कुल याद रहेगा।
नेक्स्ट आते हैं question of the day. Question of the day है the residuary powers of the legislation under Indian constitution rest with. तो आपको पता है यार कि जो पावर है, रेजिड्यूरी पावर मतलब जो बची खुची पावर्स हैं वो किसके पास रहेंगी। मतलब आपको पता है कि यार जो आपकी लिस्ट वन के अंदर भी नहीं आ रही है, लिस्ट टू के अंदर भी नहीं आ रही है, लिस्ट थ्री के अंदर भी नहीं आ रही है, तो रेजिड्यूरी पावर जो है वो किसके अंदर जो है वो आएंगी, उसके ऊपर कौन डिसीजन जो है वो ले सकता है। तो आपने बताना है आंसर ओनली कमेंट बॉक्स के अंदर। तो यार आर्टिकल उसका मैं बता देता हूं आपको, अगर आप आर्टिकल जानना चाहते हैं दो सौ अड़तालीस आर्टिकल के अंदर वो दिया हुआ है, तो आपको हिंट दे रहा हूं, तो आंसर देना है। तो यार सेवन हंड्रेड प्लस लाइक्स मुझे चाहिए, सब्सक्राइब कर दें चैनल को और बेल बटन को प्रेस कर दें। मैक्सिमम टू मैक्सिमम अगर आप इंफॉर्मेशन लेना चाहते हो तो बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि आपको सारी चीजें ऑन टाइम मिल सकें। और ये अफेयर्स क्लाउड का प्रॉमिस है कि आपके कॉन्फिडेंस को जरूर बूस्ट करेगा, और साथ ही साथ ये मेरा पर्सनल प्रॉमिस है कि अगर आप वीडियोस को लगातार देखते रहोगे और Current Affairs को पीडीएफ से पढ़ते रहोगे तो आपका Current Affairs सेक्शन जरूर स्ट्रांग होगा। और गाइस अपनी लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं लेना, life is fun, life is beautiful, हमेशा आराम से रहें और आपका एग्जाम जरूर क्लियर होगा इस साल अगर आप इसी लक्ष्य के थ्रू पढ़ते रहोगे कि आपने जो है वो खुश रहना है और आराम से पढ़ें। और thank you guys, take care, bye bye.